हालो फ्रेंट वल्कम बेक आज इस वीडियो में हम बात करने हो वाले हैं सिया कोईन के हड़ पॉक की और आप लोगों से बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया और यह पूछा कि इस के उपर हम वीडियो करें तो चलिए आज डिटेल में जानेंगे कि वर्ट एग्जेटली जो होने वाला है और कम होने वाला है तो यहां पर जैसे कि यह पूरा जो पैटर्न है कि कब कब क्या हुआ उसमें हम देख सकते हैं कि 1st of July को जो हमारा एक हाट फॉक होने वाला है सिया कोईन का चली इसके ओफिशल सोर्स पे चलें तो है और एक डिफरिंट नेटवर्क बनाइजारी जा रही है तो यानि मतलब ऐसा अकसर हमने देखा है कि बहुत सारे coins में यह होता है कि उसका जो original source code होता है उसको change करके क्योंकि open source हैं यह सारी चीज़ है तो उसको change करके आप दूसरा एक chain बना सकते हैं दूसरा एक concept एक project लेकर आ सकते हैं उसमें कुछ improvements करके या उसमें कुछ changes करके तो यहां पर hyperspace is the new project जो यहां से siya coin से निकल के आ रहा है और इसके पीछे जो currency है जो इसको back करेगी hyperspace को that is space cash और अभी फिल्हाल तो हमें यहां पर information इतनी ही है कि space cash ही होगा यह और maybe in future चाहे है वह हम इसको space coin कहे है that is a different thing तो यहां पर what exactly पहले हम यह देख लें कि hyper space exactly है क्या तो यहां पर जब हमने इसको overview किया तो बहुत जादर details में तो अभी में नहीं गया इसके लेकिन जो मैंने overview में देखा that is कि जो CR coin का concept है absolutely वही almost इसका concept है of course हां कुछ features में थोड़ा बहुत change जरूर मिलेगा आपको यहां पर और CR coin वहां पर क्या करता था कि जो आपकी storage लेता था उसका मिला कर एक cloud storage network बना रहा था तो यहां पर hyper space भी actually वही कर रहा है कि एक cloud storage network ही बना रहा है और उससे क्या है cloud storage बगएर का जो अभी जो हमें खर्चा पड़ता है वह काफी कम हो जाएगा तो यही exactly वही concept है लेकिन उसमें हाँ of course कुछ features वगरा जरूर चेंज होंगे तब ही इन्होंने जो मतलब उस code को कुछ ना कुछ improve किया होगा कुछ features चेंज किया होगे तो अब बात करते हैं कि यह कब होने वाला है तो जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि जो ब्लॉग नमर होगा 161358 जो सिया के blockchain पर जब यह अकर करेगा यह ब्लॉग जब generate होगा तब यह snapshot होगा यह अब है अब किया जा रहा है कि first of July को होगा और यह आगे पीछे देखे हो जाती है यह चीज़े बिकर्ज हो सकता है कभी कभी mining ज्यादा माइनिंग ज्यादा हो जाती है ज्यादा होती है तो यह थोड़ी चीज़ेपहले कर कर जाती है कि पर माइनिंग में कुछ delay चल रह आकर करेगा और यहां पर snapshot होगा और यहां पर airdrop के तालोग से यहां पर इन्होंने यह बताया हुआ है कि 3.5 billion of space cash जो है यहां पर distribute किया जाएगा मतलब एक तरीके से airdrop की तरह से और वो दिया जाएगा CR coin holders को आप CR coin holders को जो दिया जाएगा वो किस ratio में दिया जाएगा that is कि 10 CR coin के बदले एक space cash आपको दिया जाएगा यानि मतलब अगर आपके पाद 10 CR coin है तो आपको एक space coin मतलब एक space cash coin आपको मिलेगा तो यहां पर एक और चीज की अभी कौन-कौन से exchanges जाएगा वो हैपर इसको या इसको मतलब सपोर्ट करेंगे यह अभी कुछ clearification नहीं है तो यहां पर सबसे जो बड़ी चीज है तो यहां पर सबसे जो बड़ी चीज है आपके वालिट्स में होने चाहिए आपके exchanges पर नहीं होने चाहिए फिकोज अभी कोई ऐसा clarification नहीं दिया गया है कि exchanges is hard focus support करेंगे नहीं करेंगे कौन से करेंगे कौन से करेंगे कौन से नहीं करेंगे तो अगर आप इस airdrop का फायदा उठाना चाहते हैं तो आपको अफकोस यह जो साय कोई से हैं जो साय कोई को अफिशल वालिट है उसमें आप रखिए क्योंकि जब भी है स्प्लेट होगा तब आपको उसके साब से notification दे रिया जाएगा या जो भी जो एक wallet जो support करता है साय कोई को तो वहां प करता हूं आप हमारी इस वीडियो को लाइक करेंगे जब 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 शेयर करेंगे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे फिलहाल आच के लिए तेंक यू